बाज़ार से तो हम बहुत सारी मिठाइयाँ खरीदते और खाते हैं, लेकिन बाज़ार जैसी ही मिठाई आज हम बनाएंगे घर में, वो भी बिना मावा के, बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही कम सामान में। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आएगा तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी हमारे सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक पैन लिया हुआ है, तो अब इसमें हम डालते हैं पानी। तो यहाँ पे हम डेढ़ सौ एम एल पानी डाल रहे हैं और एक चम्मच इसमें देसी घी डालेंगे। तो मेज़रमेंट का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, तभी हमारी ये जो मिठाई है वो बहुत ही अच्छे से और परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ पे हमने 125 ग्राम मिल्क पाउडर लिया है। आप चाहें तो आप इसमें 150 ग्राम मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो 150 एम एल हमने इसमें पानी डाला है और 125 ग्राम इसमें मिल्क पाउडर डाल रहे हैं। तो मिल्क पाउडर को अब अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेते हैं। गैस को अभी हमने ऑन नहीं किया हुआ है, तो जब इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए, इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, फिर हम गैस को ऑन करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से ये मिक्स हो गया है और ये जो गोल गोल दिख रहा है ना, ये देसी घी है, वो मेल्ट नहीं हुआ है ना, तो इसलिए ऐसा दिख रहा है। तो गैस को हमने ऑन कर दिया है और इसको लो फ्लेम पे लगातार इसको चलाते रहना है, क्योंकि हम बना रहे हैं मिल्क पाउडर का मावा। तो तीन से चार मिनट हमने इसको लो फ्लेम पे पकाया है। तो जब ये डो फॉर्म में आ जाए तब आप समझ जाइएगा कि मावा बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये देखिए अच्छे से ये इकट्ठा होने लगा है, बिल्कुल जैसे डो होता है वैसा हो गया और पैन को भी छोड़ने लगा है। तो ये, ये मावा जो है बिल्कुल परफेक्ट बन चुका है। तो अब इसको हम साइड में रख देते हैं और अब हम बना लेते हैं चाशनी। तो यहाँ पे हमने ढाई सौ ग्राम चीनी लिया है और ढाई सौ एम एल से कम थोड़ा सा इसमें हम पानी डालेंगे। मतलब ढाई सौ ग्राम चीनी थी तो ढाई सौ ग्राम यानी ढाई सौ एम एल से थोड़ा सा ही कम हमने इसमें पानी डाला है। तो मीडियम फ्लेम पे ही हम इस चाशनी को पकाएंगे। तो चाशनी को बीच बीच में आप चेक करते रहिए, हमें एक तार की चाशनी नहीं चाहिए होगी। तो जब ये हल्का सा चिपचिपा लगने लगे ना, तब आप समझ जाइएगा कि हमारी चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। उसी समय गैस को ऑफ कर देना है, क्योंकि गाढ़ी चाशनी हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए, क्योंकि आज हम जो बना रहे हैं ना वो है mini gulab jamun, और mini gulab jamun के लिए गाढ़ी चाशनी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो हमारी चाशनी बिल्कुल बन चुकी है, गैस को हमने ऑफ कर दिया है। और इधर हमारा जो मावा है मिल्क पाउडर का, वो भी जो है हल्का सा ठंडा हो गया है। तो ध्यान रखिएगा इसको गर्म में मिक्स नहीं करना है सारी चीज़ें। और यहाँ पे हमने एक पिंच बेकिंग पाउडर लिया हुआ है। बेकिंग पाउडर हमें बहुत ही थोड़ा सा लेना है, मतलब एक पिंच, जैसे एक चुटकी होता है ना, उतना हमें इसमें डालना है। अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो आपके जो गुलाब जामुन है वो तुरंत फट जाएंगे, और अगर कम डालेंगे तो थोड़े से हार्ड बनेंगे। तो बहुत ही कम, बिल्कुल एक पिंच हमने इसमें बेकिंग पाउडर डाला है। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें हमने तीन से चार बूंदें पानी की डाली थी। अब यहाँ पे हमने लिया है दो चम्मच मैदा। तो हमने यहाँ पे सिर्फ दो चम्मच मैदे का इस्तेमाल किया है और इसमें हमने कुछ भी नहीं डाला है। तो बस इस डो में अच्छे से इसको मिला लेना है और इस डो को अच्छे से रेडी कर लेना है। तो बेकिंग पाउडर का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, बहुत ही हल्का सा हमको इसमें डालना है, तभी हमारे गुलाब जामुन एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो डो देखिए बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट बन चुका है, एकदम चिकना डो बन के रेडी हुआ है।
और ये जो मिल्क पाउडर का मावा होता है ना, तो इसमें तो गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं होती हैं, तो बहुत ही अच्छे से इसके गुलाब जामुन बनते हैं। तो बस छोटी-छोटी बॉल्स हम इसकी बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम चिकनी बॉल हमें बनानी है, बिल्कुल भी इसमें जो है क्रैक नहीं होना चाहिए, वरना जब आप इसको फ्राई करेंगे ना तो ये टूटने लगेंगे। तो एकदम चिकनी बॉल्स हमको इसको बना के रेडी कर लेनी है। तो देखिए कहीं से भी इसमें क्रैक नहीं है, आप देख सकते हैं। तो इसकी जो बॉल है वो एकदम छोटी-छोटी बनानी है, क्योंकि हम जो बना रहे हैं ना वो mini gulab jamun है। तो ये देखिए छोटी-छोटी बॉल्स हमने बना ली है और इधर हमारा घी भी गर्म हो चुका है। तो ध्यान रखिएगा घी को पहले अच्छे गर्म कर लें, फिर गैस का फ्लेम एकदम लो कर दें। तो इसमें थोड़े-थोड़े से बबल्स आने चाहिए जब हम गुलाब जामुन को इसमें डालेंगे, ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। बहुत हाई नहीं करना है, इसका जो टेम्परेचर है घी का एकदम लो होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं हम इसको जो है किसी कलछल से नहीं चला रहे हैं, किसी चम्मच से नहीं चला रहे हैं, बस इस पैन को आप हिलाते रहिए, बिल्कुल भी इसको किसी चीज़ से टच मत करिए। तो देखिए जब ये हल्का सा फ्राई हो गया है तब हमने इसमें चम्मच को ऐड चलाया है चम्मच से। बाकी इसको आप ऐसे दोनों साइड से पैन को हिलाते रहें और इसका फ्लेम जो है गैस का हमने लो ही रखा है। तो ये देखिए इसका कलर, तो आप इसको चाहें तो आप इसको और ज़्यादा डार्क कलर कर सकते हैं, लेकिन हमें एकदम ऐसा ही चाहिए। तो हमारा ये गुलाब जामुन अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसका कलर देख सकते हैं और कहीं से भी ये टूटा नहीं है, मतलब एकदम परफेक्ट है। तो अब इसको हम डाल देते हैं चाशनी में। तो जब आप इस mini gulab jamun को चाशनी में डालें ना, तो चाशनी को हल्का सा गर्म कर लें, मतलब गैस को ऑन कर दें, उसके बाद इसको डालें। उससे क्या होगा, हमारा ये गुलाब जामुन बहुत ही अच्छे से चाशनी को अब्जॉर्ब कर लेगा और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। तो अब हम गैस को ऑन कर देते हैं और केवल जब इसमें हल्का सा ये देखिए उबाल आने लगेगा तभी हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसको हम दो से तीन घंटे के लिए ढक के रख देंगे ताकि हमारे गुलाब जामुन अच्छे से फूल जाएं और अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो ये लीजिए हमारे mini gulab jamun बनके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। देख, देख रहे हैं ना, देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और खाने में इसका टेस्ट तो बहुत ज़्यादा शानदार है। तो आप इसको Rakshabandhan, होली, दीपावली कभी भी आप बना के एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही आसान है इसको बनाना, बहुत ही कम सामान में बन के ये तैयार होता है। अब इसकी गार्निशिंग हम डेसिकेटेड कोकोनट से कर रहे हैं, क्योंकि मार्केट में जो मिलता है ना वो ऐसा ही मिलता है ना आपको। तो डेसिकेटेड कोकोनट से हमने इसकी गार्निशिंग कर दी है। इसका लुक देखने में बहुत ज़्यादा शानदार लग रहा है। तो अगर वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।